मैं आज आपको जिवानों खास से बीज का उपचार कैसे करना है उसके बारे में बताऊँगा तो आपने जैसे बीज लिया उसको पंजी साइड से उपचार कर लिया उसके बाद इंसेक्टि साइड से उपचार कर लिया उसके बाद लास्ट में आप उसके उसको जिवानों ख जिवानुखाद से उपचार करेंगे और उसके बीच में आप कम से कम एक घंटे का कैप रखेंगे और उसके बाद जिवानुखाद से उसका उपचार करेंगे आप जिवानुखाद का उपचार करने के लिए आपके पास आपको जो है एक पूसा संपूल के नाम से जिवानु संपूर में तीन जिवानों हैं जिसमें एक नायटोजन इस्थरी करन करता है दूसरा फासपोरस की उपलपता बढ़ाता है और तीसरा पोटास की उपलपता बढ़ाता है इसके अलावा आप पूसा संपूर के साथ साथ जिंक जो आज कल सभी धान की फसल में जिंक का प्रियो तो पहले आप बीज का उप्चार कैसे करेंगे, वो मैं आपको बताऊँगा, उसके लिए जो कूसा संस्थान में पूसा संफून उपलब्द है, जो 100 ml के तरल गोल के रूप में उपलब्द है, वो आपको लेना है, और जिंक वाला जो गोल है, वो तरल है, वो 50 ml के लिक्वि के हिसाब से उसका डाइलूशन करना है, क्योंकि धान के आप देखेंगे, नरसरी के लिए आपको 20 किलो के करीब एक हेक्टेर के लिए बीज लेना है, उसको एक बीकर में जैसे हम उसको मिला लेंगे, पूसा संपून को, और इसके अलावा उसके साथ साथ हम जिन्क वाला भी उसको में मिला लेंगे, क्योंकि इस समय हमारे पास बीज हम कम ले रहें, तो उस हिसाब से हमने कम मात्रा ली है, मगर ये एक सीसी जो है, वो एक एकर के लिए आपके पास है, अब हम बीज का उक्चार करेंगे, इसके लिए हमने जो पूसा संपून और जि कर लिया है, उसको हम बीज के उपर धीरे-धीरे मिलाएंगे, धीरे-धीरे डालेंगे, उसके बाद हम हाथ से, जिसमें हमने गिलाव चड़ाया हुआ है, नंगे हाथ से ना करें, और उससे धीरे-धीरे उसको मिला देंगे, और हमारा प्रियास ये रहेगा कि सारे बीजों यह हमारा जीवानुखाद का जो हमारा भोल है वो मिल जाएगा और जब इस अच्छे से गिले हो जाएं तो उसको हम इसको हवा फेला देंगे और उसको हवा में इसको सूखने के लिए रख देंगे आधा एक घंटे में इसको सूख जाएगा उसके बाद हमको इसका नरसरी मे बुआई करना है या खेत में जो हम एरोबिक राइस की बात करते हैं तो उसमें भी हम इसकी बुआई के लिए जा सकते हैं पूसा संपून और जिंक वाला जो टिका है वो पूसा संस्थान में उपलब्ध है और फूसा संपून का रेड़ जो है वो जो 150 रुपई का है जो आपको एक एकर में प्रियोग करना है और जिंक वाला जो टिका है उसको 75 रुपई में उपलब्ध है जो आपको उसको भी एक एकर में प्रियोग करना है